हेलो फ्रेंड्स, Bioworld में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, सभी लोगों ने खूब मेहनत करके बिहार पारामेडिकल का एग्ज़ाम दिए। एग्ज़ाम के बाद बहुत सारे स्टूडेंट जो है अपना क्वेश्चन मिलाए, जिस तरह से कि हम लोगों ने आंसर की जारी किया था, जो एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछा गया था उनका। आप हमारे चैनल पर देख भी सकते हैं, क्वेश्चन होंगे, उनके आंसर होंगे। जो उन लोगों ने क्वेश्चन का आंसर मिलाया था और जो एक्चुअल में सही आंसर है उसके अनुसार जितना उनको मार्क्स आना चाहिए था, एग्ज़ाम के बाद उनको मार्क्स उतना नहीं आया हुआ है। तो ढेर सारे स्टूडेंट ने मैसेज किए हैं कि सर क्या हम अपने copy को रीचेक करवा सकते हैं, यानी कि जिस तरह से बोर्ड की एग्ज़ाम में होती है उसी प्रकार से क्या हम बिहार पारामेडिकल की copy को दोबारा चेक करवा सकते हैं। तो इसको लेकर के हमने बोर्ड को कॉल किया। वैसे तो एग्ज़ाम के रिजल्ट जिस दिन आया था उसी दिन से ये मैसेज आने लगे थे, बट हमने ट्राई की थी बोर्ड से बात करने की, तो छुट्टी होने की वजह से बात नहीं हुई। तो आज जैसे ही बात हुई तो हमने उनसे ये बात करी, तो उनका क्या रिप्लाई आया है देखिए, ये कॉल रिकॉर्डिंग मैं आप लोगों को सुनाने वाला हूँ। और कॉल रिकॉर्डिंग में उन्होंने क्या बताया है आप लोगों को खुश हो जाना चाहिए, क्योंकि न्यूज़ अच्छी आई है और खुशी वाली आई है। तो चलिए सुनते हैं कॉल रिकॉर्डिंग।
हम्म, बोलिए ना, क्या जानकारी चाहिए आपको?
सर paramedical के एग्ज़ाम में जो है कुछ स्टूडेंट का कहना है कि उनका जो है रिजल्ट कम आया है, तो क्या वो अपने copy पर जो है आरटीआई करके या रीचेक करवा सकता है?
आप कौन हैं? आप कौन बोल रहे हैं?
जी सर, मैं स्टूडेंट का पेरेंट बोल रहा हूँ।
अच्छा।
जी।
तो देखिए रीचेक करने का कहीं कोई ऑप्शन नहीं है।
जी।
ठीक है। आप आरटीआई से अपना मांग सकते हैं कि मेरा क्यों मना क्या है वो आपको दिया जा सकता है। एक्चुअली रीचेक नहीं होता है copy.
अच्छा, आरटीआई के द्वारा हमें जानकारी मिल सकती है कि हमारा कितना सही हुआ है, कितना गलत हुआ है।
हाँ जी हो सकता है।
जी सर, thank you.
चलिए अब बताते हैं आपको कि आरटीआई आपको कैसे फाइल करनी है। उससे पहले एक जानकारी आपको दे दूं। फ्रेंड्स, 2020 और 21 में Bioworld से ढेर सारे स्टूडेंट जो है बिहार पारामेडिकल में पास हुए हैं और गवर्नमेंट कॉलेज में गए हैं। सभी स्टूडेंट का जो है आप हमारे यूट्यूब प्लेलिस्ट में जा कर के देख सकते हैं कितने सारे रिजल्ट हुए हैं। अगर 2021 की बात करो तो इसमें टॉप रैंकर्स भी दिए हैं Bioworld ने, जो आपको वीडियो के रूप में दिखाई पड़ जाएंगे। ठीक है, तो हमने 2022 के लिए भी जो है एक नया बैच लॉन्च कर दिया, जिस बैच का नाम है अर्जुन बैच। इनका जो फ़ी है आपको वो पाँच सौ निन्यानवे रुपया है, लेकिन अभी ऑफ़र के तहत जो हमने ये निर्णय लिया है कि जिस भी स्टूडेंट का जो 2021 में एग्ज़ाम दिए हैं, अगर उनका मार्क्स 150 है या 150 से अधिक है तो उनको पाँच सौ निन्यानवे में से 10 परसेंट छूट मिलेगी। ठीक है, पाँच सौ निन्यानवे के 10 परसेंट उनको छूट मिलेगी। क्लास जो है आपकी ऐप पर होगी, वहाँ पर जो है बिल्कुल ऑफलाइन की तरह आप जो है डायरेक्ट टीचर से बात कर सकते हैं कि सर ये मेरे को समझ में नहीं आया। ग्रुप चैट भी कर सकते हैं। साथ में जो है वहाँ पर वीकली टेस्ट जो है आप जिस तरह से ओ एम आर सीट आपको एग्ज़ाम में दिया जाता है वैसे ही ओ एम आर सीट रहेगा, लेकिन डिजिटल माध्यम से उसे आपको भरना होगा और डिजिटल माध्यम से ही चेक होगी। तो ये सारी व्यवस्था है बिहार पारामेडिकल 2022 के बैच में। तो जो भी स्टूडेंट एडमिशन लेना चाहे तो बिहार पारामेडिकल 2022 वाले में एडमिशन ले सकते हैं। ये ऑफ़र सीमित समय के लिए है, ठीक है, दस परसेंट वाला छूट। जिनको भी एडमिशन लेना हो तो इस व्हाट्सएप नंबर पे आप मैसेज करके अधिक से अधिक जानकारी, पेमेंट कैसे करना है और क्लास में कैसे एडमिशन लेना है, वो सारी बातें आपको मिल जाएगी। चलिए अब देखते हैं आरटीआई क्या है। आरटीआई का फुल फॉर्म होता है राइट टू इन्फॉर्मेशन, ठीक है। हिंदी में इसका मतलब होता है सूचना का अधिकार। सूचना का अधिकार ये जो है कानून हमारे देश में 2005 में बना था, जिसका उपयोग करके हम जो है सरकार के किसी भी विभाग से सूचना मांग सकते हैं या जान सकते हैं हम, ठीक है। किसी भी विभाग से जो है सिर्फ रक्षा, ठीक है, जो हमारे देश की अखंडता और एकता को बनाए रखते हैं, जो गोपनीय होती है, सिर्फ उसका हम नहीं ले सकते हैं। बाकी अन्य किसी भी चीज़ों को जो है आरटीआई के द्वारा हम अपनी जानकारी ले सकते हैं वहाँ से, ठीक है। तो चलिए इसी प्रकार से आपको जो है आरटीआई करना होगा आपको अपनी बिहार पैरामेडिकल के copy को रीचेक करवाने के लिए। आपको आंसर और आपका copy जो है बिहार बोर्ड तभी देंगे जब आप उनको आरटीआई कीजिएगा। आरटीआई से आप क्या कर सकते हैं, तो सबसे पहले जो है कोई भी सवाल हो सरकार से आप वो पूछ करके सूचना ले सकते हो। जैसे कि हमारा जो है ओएमआर सीट भेजिए और आंसर सीट दिखाइए किस प्रकार से आपने जांच किया है, ऐसे करके आप बोल सकते हैं उनको, ठीक है। आपको लिखना होगा तो फिर वो देंगे वहाँ से दस्तावेज। आरटीआई से आप सरकार के किसी भी दस्तावेज की जांच कर सकते हैं। आप आरटीआई करके ये भी लगा सकते हैं कि आपने जो एक गलत क्वेश्चन दिया था उनका आपने क्या आंसर दिया वो हमें बताइए, और गलत जो क्वेश्चन डाला उस वजह से जो हमारा पाँच मार्क्स का लॉस हुआ उसके बारे में आप क्या किए, तो आरटीआई करके ये भी आप कह सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने सारे लिख दिए। अब आरटीआई होते कैसे हैं, करते कैसे हैं, तो देखिए आरटीआई का फॉर्म इस तरह से होता है जिसमें आपको अपना सवाल लिखना होता है, जिस विभाग को आप आरटीआई कर रहे हो उसका नाम यहाँ पर लिखना होता है। ऐसा फॉर्म आपको दुकान में मिल जाएगा, ठीक है। आरटीआई का फॉर्म जो है आपको दुकान में मिल जाएगा। दुकान में फॉर्म लेकर के आपको सारी चीज़ अपने रोल नंबर, रजिस्ट्रेशन नंबर सारा कुछ फिल कर देना है। यहाँ पर डीसीसी अधिकारी का नाम दे देना है और उसके बाद जो है पोस्ट ऑफिस जा करके आरटीआई का फ़ी होता है, बीस रुपये का एक टिकट लगेगा, स्टाम्प लगेगा, वो लगा करके आप विभाग को भेज दीजिएगा। उसके बाद जो है विभाग आपको बुलाएंगे, उस टाइम में आपको जाना होगा, फिर वहाँ पर आपको वो अपना दिखाएंगे कि ये देखिए मेरा आंसर सीट है और ये आपका copy है, आपके copy को किस प्रकार से जांचा गया वो सारे जवाब देंगे। तो मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि आप अपने copy का जो है दोबारा से मूल्यांकन कैसे करवा सकते हैं या देख सकते हैं किस प्रकार से आपकी copy की चेक हुई है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर और भी कुछ जानकारी चाहिए तो आप कमेंट कीजिए।